नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे उन फिल्मों की जिनमें rajesh khanna और tina munim एक साथ नजर आए। इस कड़ी में पहली फिल्म थी फिफ्टी फिफ्टी, जो आई थी सन उन्नीस सौ इक्यासी में। ये इस जोड़ी की पहली फिल्म थी। इस फिल्म में इनके साथ ओम शिवपुरी और नाजिर हुसैन जैसे कलाकार भी नजर आए। इसके अगले साल यानी सन उन्नीस सौ बयासी में इनकी जोड़ी नजर आई फिल्म सुराग में। साथ में थे संजीव कुमार और शबाना आजमी। उन्नीस सौ बयासी में ही इस जोड़ी की एक और फिल्म आई राजपूत, जिसमें धर्मेंद्र, हेमा मालिनी और विनोद खन्ना जैसे सुपरस्टार नजर आए। उन्नीस सौ तिरासी में राजेश और टीना की फिल्म आई सौतन, जिसमें अन्य मुख्य भूमिकाओं में थे प्रेम चोपड़ा और पद्मिनी कोल्हापुरे। पापी पेट का सवाल है उन्नीस सौ चौरासी की इस फिल्म में ये जोड़ी नजर आई शत्रुघ्न सिन्हा और जयाप्रदा के साथ। उन्नीस सौ पचासी में फिल्म बाएं हाथ का खेल में rajesh khanna और tina munim एक साथ नजर आए, जिसमें प्राण और वहीदा रहमान जैसे दिग्गज कलाकार भी नजर आए। rajesh khanna रजनीकांत के साथ एकमात्र फिल्म में नजर आए जो थी उन्नीस सौ पचासी की बेवफाई। इस फिल्म में अन्य कलाकार जो नजर आए वो थे tina munim, पद्मिनी कोल्हापुरे, मीनाक्षी शेषाद्री, प्राण आदि। उन्नीस सौ पचासी में ही ये जोड़ी नजर आई आखिर क्यों फिल्म में, जिसमें इनके साथ थे राकेश रोशन और स्मिता पाटिल। उन्नीस सौ पचासी में ही rajesh khanna के प्रोडक्शन हाउस की पहली फिल्म आई अलग अलग। इसमें ये मुख्य भूमिका में नजर आए थे tina munim और शशि कपूर के साथ। उन्नीस सौ पचासी की इंसाफ मैं करूंगा में इस जोड़ी ने पद्मिनी कोल्हापुरे और शक्ति कपूर जैसे कलाकारों के साथ काम किया। rajesh khanna और tina munim की ये जोड़ी आखिरी बार उन्नीस सौ छियासी में अधिकार फिल्म में दिखाई दी, जिसमें जरीना वहाब, बिंदु देसाई, रजा मुराद, डैनी डेंजोंगपा जैसे बड़े कलाकार नजर आए। तो ये थी हमारी छोटी सी पेशकश rajesh khanna और tina munim की जोड़ी पर। ऐसे ही रोचक और मनोरंजक वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।